नमस्कार दोस्तों, welcome back to YouTube channel. तो देखो फ्रेंड्स, आज यहाँ पर हम बातचीत करने वाले हैं आज के न्यूज़ अपडेट प्लस यहाँ पर बिटकॉइन के बारे में बातचीत करेंगे, इथेरियम के बारे में बातचीत करेंगे और दूसरे जो कॉइन है उसके बारे में भी थोड़ा सा बातचीत करेंगे। तो सबसे पहले यहाँ पर देखो तो आज के दिन यहाँ पर एक न्यूज़ फैल रही है कि यहाँ पर जो सोलाना प्रोजेक्ट है, मतलब सोलाना के जो 8000 वॉलेट है वो कॉम्प्रोमाइज हो चुके हैं, मतलब वहाँ पर अटैक लग चुका है और भारी नुकसान हुआ है लोगों का। वहाँ पर जो सोल पड़ा हुआ था वो वहाँ पर अटैक होने के बाद हैक हो चुके हैं। तो ओवरऑल यहाँ पर लॉस यहाँ पर रिपोर्ट के मुताबिक दिखाया गया है आठ मिलियन डॉलर का यहाँ पर ओवरऑल लोगों का नुकसान हो चुका है। अब यहाँ पर ये लॉस होने के बाद यहाँ पर लोग दंग रह चुके हैं, क्योंकि ये जो पैसा उसने लाइफ टाइम सेविंग किया था और उस पर अटैक हो गया तो लोग यहाँ पर सोलाना यूज़र दंग रह चुके हैं। अब यहाँ पर बिटकॉइन के बारे में बातचीत आगे कर लेते हैं। तो देखो फ्रेंड्स, यहाँ पर हमारा जो बिटकॉइन है आज तीसरा दिन है, तीन दिन से ये जो खजाना वाला बॉक्स बना हुआ है। देखो ये एक खजाना था, मैंने बताया था, यहाँ से जब बाहर चार घंटे का एक भरा कैंडल क्लोज देता है तब हमें मानना है कि बिटकॉइन ऊपर जाएगा नीचे जाएगा। अभी देखो यहाँ पर बार बार इसको देखो, बाहर कहीं भी आप लोगों को इसका क्लोजिंग नहीं दिख रहा है। चार घंटे का कैंडल यहाँ एक सपोर्ट बनाया, अगेन ट्राई किया, अभी यहाँ पर भी रिजेक्शन ले रहा है। एक भरा कैंडल चाहिए तकरीबन 23,600 डॉलर से ऊपर चार घंटे का कैंडल क्लोज देता है, फिर बिटकॉइन का प्राइस इजीली चौबीस हज़ार डॉलर एंड पच्चीस हज़ार डॉलर हमें देखने को मिलेगा, क्योंकि हमने प्रीवियस वीडियो में ऑलरेडी बातचीत कर दिया है। हो सके तो आगे हम प्ले करके भी दिखाएंगे। तो देखो अभी यहाँ पर आप नज़र रखो इस बॉक्स को, यहाँ पर प्राइस सस्टेन करता है या नहीं करता है, नहीं करता है तो वापस से यही बॉक्स में आएंगे और इस बार ये वाला जो सपोर्ट एरिया है उसको तोड़ के 22,200 डॉलर तक हमें बिटकॉइन का प्राइस देखने को मिल सकता है। अभी नज़र रखो 23,600 डॉलर के अराउंड अराउंड चार घंटे का कैंडल क्लोज होता है तो वहाँ से बनेगा लॉन्ग और हमारा टारगेट रहेगा चौबीस हज़ार डॉलर, चौबीस हज़ार पाँच सौ डॉलर और पच्चीस हज़ार डॉलर भी दिखाएगा और उससे अगेन भी यहाँ पर बिटकॉइन का प्राइस हमें दिखा सकता है। तो थोड़ा वेट करो, पेशेंस रखो, फ्यूचर ट्रेड जो लोग करें उसकी बात है, बाकी स्पॉट ट्रेड वाले कहीं भी कभी भी बाइंग कर सकते हैं। अब यहाँ पर बात करेंगे इथेरियम के बारे में। तो देखो फ्रेंड्स, यहाँ पर इथेरियम के बारे में बातचीत करेंगे। यहाँ पर हमने जो कॉल शेयर शेयर किया है प्रीमियम में, लॉन्ग का कॉल चल रहा है, तो धीरे धीरे जो यूज़र देख रहे प्रॉफिट बुक करना स्टार्ट कर दे। और यहाँ पर अभी देखो इथेरियम का प्राइस 1660 डॉलर पर ट्रेड कर रहा है और इथेरियम के लिए देखा जाए एक छोटा सा रेजिस्टेंस एरिया देखा जाए तो अभी रेजिस्टेंस एरिया में ही है। देखो तकरीबन इथेरियम का प्राइस ये एरिया पर रेजिस्टेंस ले रहा है 1600 डॉलर के अराउंड अराउंड, जबकि ये प्राइस चल रहा है, मतलब अभी ये रेजिस्टेंस ले रहा है प्राइस। चार घंटे का कैंडल इसके अंदर एक दो क्लोज हो जाते हैं तो फिर इथेरियम अगेन ट्राई करेगा 1722 डॉलर तोड़ने के लिए।
बिटकॉइन को भी थोड़ा देखना होगा, इथेरियम के लिए यही एरिया है। बिटकॉइन को रिजेक्शन मिलता है, वापस से बॉक्स में आता है तो इथेरियम का प्राइस आपको वापस से पंद्रह सौ, साढ़े पंद्रह सौ डॉलर के अराउंड अराउंड देखने को मिलेगा। अभी के लिए यहाँ से बार बार सपोर्ट लिया है, तो जब तक इसे नहीं तोड़ता है तब तक आपको कंफर्म नहीं होना है कि इथेरियम का प्राइस तेरह सौ या तो चौदह सौ डॉलर हमें देखने को मिले। तो अभी वेट करो, बिटकॉइन में थोड़ा बुलिश सिनेरियो मुझे लग रहा है, तो आज के दिन देखो देखो ये शॉर्ट टर्म वाला ट्रेड है, मैं एक एक दिन का ट्रेड आप लोगों के साथ शेयर कर रहा हूँ। यहाँ पर मार्केट के बारे में बातचीत करेंगे तो मार्केट देखो ऐसे बिटकॉइन साइडवेज भी रहता है, तकरीबन चौबीस हज़ार पच्चीस हज़ार डॉलर के अराउंड अराउंड ट्रेड करता रहता है, तो भी आपको धीरे धीरे दूसरे सभी कॉइन में ग्रोथ देखने को मिलेगा। लास्ट में एक वार्निंग है, आपको थोड़ा पैसा बचा के रखना है, क्योंकि अभी जो युद्ध स्टार्ट होने की तैयारी हो रही है, ऐसे ही वो युद्ध हो जाता है चीन एंड ताइवान के बीच में, तो यहाँ पर प्रॉब्लम क्रिएट हो सकता है। तो अभी हो सके तो फ्यूचर ट्रेड थोड़ा कम करो और ऐसे लगा के करो। बाकी ऐसी छोटी-छोटी अपडेट देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हो, बेल वाले आइकन कॉल पर क्लिक कर सकते हो। जितने नए लोग हैं बिल्कुल फैमिली में जुड़िए, आपका स्वागत करते हैं और हमें भी मोटिवेशन मिलता है। और लाइक नहीं किया तो लाइक कर दीजिए, आज के यहाँ पर सौ प्लस लाइक चाहिए। शेयर करो, कुछ भी करो, फैमिली उतना सपोर्ट करो। Good bye.